Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग डिस्कस करेंगे PARADEEP PHOSPHATES के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे मार्केट कैप वाइज देखी जाए तो 5200 करोड़ की आपको देखने के लिए मिलेगी मार्केट कैप। वैसे लिटरली स्पीकिंग मतलब तो उस हिसाब से तो मिड कैप रेंज में आ गई, लेकिन फिलहाल अभी छोटी ही कंपनी है। यहाँ पे स्टॉक की पी देखोगे तो 32 की देखने के लिए मिल रही है। प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पे नेगेटिव के अंदर है और प्रॉफिट ग्रोथ नेगेटिव के अंदर तो है, लेकिन आप यहाँ पे सेल्स ग्रोथ से इसको कंपेयर कर सकते हो। देखो यूजुअली हम लोग पीई को कंपेयर करते हैं प्रॉफिट ग्रोथ से, लेकिन जब प्रॉफिट ग्रोथ कभी-कभी नेगेटिव हो जाती है, वो एक दो साइकिल का फेज होता है जिसके अंदर कंपनी की अचानक से प्रॉफिट नेगेटिव में आ जाता है। उसका रीज़न मार्जिन होती है, कभी-कभी, कभी-कभी अदर इनकम्स भी हो जाती है। तो वैसे केस के अंदर आप यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ इग्नोर करके सेल्स ग्रोथ पिछले 3 साल या 5 साल के उससे कंपेयर कर सकते हो स्टॉक की भी। अगर सेल्स ले रहे हो तो लॉन्ग टर्म की ही लो, क्योंकि सेल्स थोड़ा सा कभी-कभी फ्लक्चुएट भी करती है किसी-किसी कंपनीज में। 3 और 5 साल की लोगे तो आपको एक बेटर सिनेरियो मिलेगा, मतलब आपको एक स्टेबलाइज सेल देखने के लिए मिलेगी। तो अगर यहाँ पे देखा जाए तो 47 की सेल्स ग्रोथ है और स्टॉक की भी 32 की है। अब यहाँ पे कंपनी की इंप्रूवमेंट होती है, मार्जिन दोबारा लाइन पे आती है, तो कंपनी की यहाँ पे स्टॉक की पी आप लोग देखोगे तो अपने आप कम लगेगी और कंपनी आपको अंडर वैल्यूड लगेगी। तो valuation wise company perfectly okay है। यहाँ पे कंपनी अगर देखोगे तो कंपनी फॉस्फेट बनाने का नाम मतलब काम करती है और कई तरह के यहाँ पे आप लोग फर्टिलाइजर्स बनाती है, इसको आपको ट्रेड करती है, डिस्ट्रीब्यूशन के बिजनेस के अंदर है, वही सेम चीज़ के अंदर। और बेसिकली अगर देखा जाए तो भी ये फर्टिलाइजर्स और जितने भी आप लोग कह सकते हो कि केमिकल बिजनेस अभी फ़िलहाल है, ये अभी उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं। ये चीज़ मतलब ऑलमोस्ट हम लोग 3 महीने से डिस्कस किए हुए थे कि अभी आने वाले समय में ये बिजनेसेस इतने अच्छा नहीं परफॉर्म करेंगे, चाहे जो भी केमिकल हो, अब केमिकल के अलावा फर्टिलाइज़र हो, इन सारे बिजनेसेस में थोड़ा सा सीजनैलिटी आ जाती है। और अभी थोड़ा सा उस समय, क्योंकि जब 3 महीने पहले हम लोग बात कर रहे थे उस समय भी हम लोगों ने डिस्कस किया था कि एल नीनो के आने की वजह से थोड़ा बहुत इफेक्ट हमें इंडिया में भी मिलेगा। और सेम चीज़ हमें लगता है कुछ यहाँ पे फॉलो हुई है, बहुत ज़्यादा सेल्स के अंदर और मार्जिन्स के अंदर इफेक्ट, मतलब सेल्स के अंदर तो ऐसा कुछ खास नहीं आया है। बेसिकली मार्जिन के अंदर यहाँ पे हमें खास इफेक्ट देखने के लिए मिला है और उसकी वजह से कंपनी की नेट प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पे कम हुई है। और फिलहाल नीचे आओगे प्रॉफिट एंड लॉस की वजह से, तो प्रॉफिट एंड लॉस में यहाँ पे ईयर एंड ईयर बेसिस पे देखोगे तो 11 से गिर के 9, 6 और 5% पे आई है। मतलब काफ़ी तेज़ी से यहाँ पे ऑपरेटिंग मार्जिन गिर रही है और उसकी वजह से कंपनी की नेट प्रॉफिट भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। ऑन द कॉन्ट्ररी अगर देखोगे तो सेल्स कंपनी की बहुत तेज़ी से बढ़ी है, मतलब 7,800 से ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में देखोगे तो 14,000 के आसपास है। तो ये सिचुएशन हमारे लिए एक बाइंग सिचुएशन होती है। बट एक चीज़ और यहाँ पे हम लोग को क्लियर करनी पड़ेगी। क्या क्लियर करनी पड़ेगी कि बाकी की यहाँ पे जो फर्टिलाइजर कंपनीज हैं, क्या उनकी भी मार्जिन गिर रही है या ये सिर्फ पर्टिकुलर कॉज हमें यहाँ पे PARADEEP PHOSPHATES के अंदर के मिल रहा है। अब यहाँ पे मार्जिन अगर चेक करोगे तो बाकी बिजनेसेस की भी मार्जिन यहाँ पे गिर रही है।
तो यहाँ पे उसमें फिर आप लोग देख सकते हो कि इतना परेशान होने की बात नहीं है। अगर सिर्फ कंपनी की मार्जिन गिर रही हो तो फिर वो आपका एक तरह से अनसिस्टमैटिक रिस्क के अंदर आ जाता है, जो कि एक कंपनी सिस्टम मतलब कंपनी रिलेटेड है। और कंपनी रिलेटेड अगर है तो मतलब कुछ इशू हो सकता है मैनेजमेंट के अंदर। उस केस के अंदर बाइंग की ऐसे कुछ जल्दी नहीं करनी चाहिए, फिर आपको सिचुएशन क्लियर करके करना चाहिए। यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग देखोगे तो 56% पे है, एफ की होल्डिंग 6 से 5%, डी आई की होल्डिंग 22 से 23%, पब्लिक की होल्डिंग 15 से 14%। मतलब शेयर होल्डिंग पैटर्न यहाँ पे अच्छा खासा देखने के लिए मिल रहा है। इंस्टीट्यूशन प्रमोटर्स यहाँ पे बाय कर रहे हैं और पब्लिक की होल्डिंग 1% से कम हुई है। बहुत बड़े चेंजेस नहीं है लेकिन फिर भी चेंजेस हैं। अब यहाँ पे फिलहाल अगर देखोगे तो अगर आप लोग को यहाँ पे एक दो क्वार्टर में अगर स्टार्ट करना चाहते हो बाइंग तो स्टार्ट कर सकते हो, करंट लेवल पे भी कर सकते हो। अगर यहाँ पे आपके sixty five five, five, sixty five point five five वाले लेवल से अगर क्लियर करती है, इसके ऊपर क्लोजिंग मिलती है तो आप लोग ये वाला टारगेट लेके बाइंग कर सकते हो। अब ये वाला रेजिस्टेंस भी हटा सकते हो क्योंकि ये हो गया पुरानी बात है। अब फर्दर यहाँ पे देखोगे तो धीमे धीमे ऊपर जाएगी कंपनी, इस वाले हाई को भी पिछले हो सकता है ब्रेक करे, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे प्राइस सेंसिटिव अभी फिलहाल रहेगी जब तक कि यहाँ पे मार्जिन रिकवरी वाले फेज में नहीं आ जाती। अभी किसी भी तरह की भनक नहीं है कि आगे मार्जिन कब जाके ठीक होगी, तो इसलिए कह रहे हैं कि अभी एक दो क्वार्टर इन्वेस्टमेंट के लिए रुकना चाहिए। लेकिन अगर आप लोग को यहाँ पे स्विंग ट्रेड वगैरह लेनी है तो यहाँ पे इन वाले लेवल्स पे आप लोग बाइंग कर सकते हो। और एक्यूमुलेट करना चाहते हो इन्वेस्टमेंट पर्पज से तो वो यहाँ पे किया जा सकता है, क्योंकि अभी कंपनी के भाव नीचे साइड पे मिल रहा है और कंपनी की सेल्स वगैरह बहुत तेज़ी से नहीं बढ़ रही है, अरे सॉरी मार्जिन वगैरह बहुत तेज़ी से नहीं बढ़ रही है, इनफैक्ट नीचे ही जा रही है। तो वो एक यहाँ पे हमारे लिए कह सकते हो एज अ इन्वेस्टर एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट करता है, क्योंकि सेल्स के अंदर डिमांड बढ़ी जा रही है और मार्जिन यहाँ पे कंपनी की कम हुई जा रही है। तो मार्जिन वैसे रॉ मटेरियल के प्राइसेस की वजह से भी हो सकता है थोड़ा बहुत कम हो रही हो, तो वो एक हम लोग को ट्रैक करने वाली बात होगी। जब भी, भी जैसे भी हम लोग को पता चलेगा कि यहाँ पे मार्जिन कंपनी की बढ़ रही है, उस केस में हम लोग यहाँ पे पोजीशन तेज़ी से बढ़ा सकते हैं। अभी इसी के साथ फिलहाल चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.